हे वेलकाम बैक टो आर चैनेल दोस्तो अचके इस वीडियो में हम सीखेंगे हाउ टू टेक स्क्रीन सोट यानि कि इस डिबाइस में स्क्रीन सोट कैसे लेते हैं दोस्तो सेमसंग डिबाइस में तीन अंगलियों से स्क्रीन सोट नहीं ले सकते लेकिन स्क्रीन सोल लेने का कहीं सरे एड़मस तरीका दी गई है जब स्क्रीन सोल लेना है बालोम डाउन बटों और पर बटों को एक सद प्रेस करके छोड़ दीजिए स्क्रीन सोट कैप्चर हो जाएगा यहां पेंसील ऐकन पे टैप करके लाइन डॉय कर सकते हैं उसे इरियस कर सकते हैं स्क्रीन सोट कास्टमाइज करने के बाद सेप कारना ना भूलें गाइज इसके साथ आपको टेक्स्ट रेक्रोनाइज का फीजर्स प्रोवाइड किया है अगर फोटो में कोई टेक्स्ट रहते हैं तो उसके उपर टैप एंड होल करके उस टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हैं दोस्तो अगर आपको लॉंग स्क्रीन सोट चाहिए तो पहले इस थरीके से स्क्रीन सोल लीजिए इसके बाद नीचे की तरफ स्क्रीन सोट का टूलबर दिखाई देगा इस डाउन्वाड एरो ऐकन पे टैप करके जहां तक हमको चाहिए उतना दुरी तक हम लॉंग स्क्रीन सोल ले सकते हैं देखिए दोस्तो लॉंग स्क्रीन सोट कैप्चर हो चुका है नमबर टू नोटिविकेशन पैनेल दोस्तो उपर से नोटिविकेशन पैनेल ओपिन करिए इसके बाद यहां थ्री डॉटर लाइन पे टैप करके एडिट बटन्स में जाईए यहां आपको टेक स्कीन सोट का बटन देखने को मिलेगा तो इस बटन को होल करके सेटिंग्स ओपन करके डिस्प्ले में जाईए यहां पर आपको नीचे की और एक सेटिंग्स देखने को मिलेगा एच पैनेल अगर यह ओफ किया हुआ है तो इसे टन ओन कर दीजिए इसके बाद एच पैनेल में जाईए स्क्रीन सोट फीचर्स एड़ करने के लिए पैनेल पैनेल में केवल एप सिलेट किया हुआ है आप इसके साथ स्मार्ट सिलेट को भी एड़ कर लिजिए दोस्तो नेक्स टाइम से एस पैनल ओपन करते ही फास्ट एप साएगा फिर लेट स्वाइब करते ही स्क्रीन सोट लेने का कहीं सारे सेफ चलाएगा रेक्टेंगल सेफ ट्लिक करके इतना इपौर्चन स्कीन सर ले सकते है ओवल पर ट्ैप करके सार्कल के अंतर स्कीन बान सकते है मालनो आप कोई ये साकर आप काम कर रहे हो जो बार-बार दूसरे कोई येरस्वा गालरी में जाकर देखना पड़ते है उहां से उस्क्रीन लेकर उपर पीन कर दीजिए फिर देखना आपका काम बहुत आसान हो जाएगा नमबर फॉर एसिस्टेंड मेनू दोस्तो एक क्लिक में स्क्रिंड ले सकते हैं इस हिदेन फिजर्स को एक्टिवेट करने के लिए फॉन सेटिंग्स ओपन करके नीचे की ओड जाईए नेक्स्ट एक्सिविल्टी पर टैप कारना है इसके बाद इंट्रेक्शन एंड डेक्स्टरिटी यहां पर आपको एक सेटिंस देखने को मिलेगा एसिस्टेंड मेनू तो सबसे पहले इस फिजर्स को टन ओन कीजिए इसके बाद एलाउ कारना है देखिए दोस्तो डिस्प्ल नेक्स्ट शो एस एज आइक्वन को एनेवल कारना है आप देखिए साइड में हब सरकल की तरह एज आइकवन दिखाई दे रहा है इस आइकवन को होल्ड करके मूब कर सकते हैं एज आइकन को अपने पोजिशन की सब से सेट कर दीजिए जहां इस आइकवन को राखेंगे उस पर टैप करते ही स्क्रीन सोट कैप्चर हो जाएगा चाहे किसी एप्लिकेशन में हो या ब्राउजर में इसका टांस्पेंसी वेलू फूल करके आइकवन को हाइट कर दीजिए आप डिस्प्लेग के उपर एज आइकवन दिखाई नहीं देगा लेकिन जैसी आप उहां पर टैप करेंगे स्क्रीन सोट कैप्चर हो जाएगा दोस्तों स्क्रीन सोट फिचर्स के अलबा इस मॉडल का कहीं सारे हिदन सेटिंग्स और पॉल्म डेटेड वीडियो अमारे चैनल पर आपलोड किया हुआ है आप देख सकते हैं उम्मीद करते हो कि स्क्रीन सोट लेने क करते हैं